हेलो एवरीवन, सो मैं AnujaBhardwaj आज आपके लिए हाल फिलहाल का जो Current GK के एपिसोड होते हैं उन्हीं का एक मॉड्यूल लेके आई हूँ। तो 20 क्वेश्चंस का सेट होगा एज यूजुअल, और जो भी आपकी कुछ चर्चा की बातें हैं, इनमें कुछ अपॉइंटमेंट की बातें हैं, कोई इंपॉर्टेंट व्यक्ति किसी का निधन हो गया, गवर्नमेंट ने कोई स्कीम लॉन्च करी है, या कोई आविष्कार या कोई डेवलपमेंट में हमने कुछ ऐसा कुछ डेवलप किया है कोई चीज़, तो उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, मार्क फिलिप्स किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? गुआना, सूरीनाम, चिली और फ्रेंच गुआना। तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट तो ये क्लियर हो गया कि गुआना और फ्रेंच गुआना दोनों अलग कंट्री है। तो बताएं इसका आंसर क्या रहेगा? मार्क फिलिप किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? गुआना, सूरीनाम, चिली और फ्रेंच गुआना। यस, तो इसका आंसर है गुआना। तो आप देख सकते हैं मार्क फिलिप की फोटो, तो मार्क फिलिप की फोटो है ये, और इन्होंने अगस्त 2020 में मार्क फिलिप ने गुयाना का प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला था। यस, जय हिंद एवरीवन, गुड इवनिंग। तो मार्क फिलिप का हो गया। अच्छा, गुयाना की जब हम बात करेंगे तो प्रधानमंत्री ही नहीं, राष्ट्रपति की भी नई अपॉइंटमेंट हुई है, तो उसके ऊपर भी क्वेश्चन है। कभी कोई कंट्री का ऐसा कुछ आता है तो आपको पता होना चाहिए। बात यहाँ पे आती है आपके लिए एक और क्वेश्चन मेरी तरफ से ये है कि आप ये बताइए गुआना जो है इसकी लोकेशन क्या है, कौन से कॉन्टिनेंट में पड़ता है ये गुआना कंट्री, ये बताना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, नेशनल हैंडलूम दिवस कब मनाया जाता है? अब यहाँ पे ये जो नेशनल हैंडलूम दिवस कब मनाया जाता है, इस क्वेश्चन में मैंने पूरा डिटेल में डिस्कस भी करूंगी मैं इस बारे में, यानी कि मेरे इस करंट के साथ में एक बहुत बड़ा टॉपिक आपका कंप्लीट होने वाला है, और वो है कि हैंडलूम कौन कौन से टाइप के हैं, यानी कि भारत में मेन मेन हथकरघे जो हैं उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। यस, जय हिंद, राधे राधे पृथ्वीराज। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कौन कौन से हैंडलूम, कौन से क्षेत्र का कौन सा हथकरघा उद्योग है जो कि बहुत फेमस है। यस, आंसर आपका बिल्कुल सही है, 7 अगस्त। और उसका भी आंसर दें, गुआना का हम पूछ रहे थे तो गुआना का मैं बता देती हूँ, South America, South America continent में है ये गुआना कंट्री। अब यहाँ पे देखिए तो हथकरघा ये जो है नेशनल हैंडलूम दिवस ये कब मनाया जाता है? अच्छा, अगर हम गुआना की बात एक बार कर लेते हैं तो जो आपका साउथ अमेरिका है तो कुछ इस जगह पे आपका गुआना कंट्री स्टैब्लिश है, ठीक है। वेनेजुएला है, वेनेजुएला के इधर में गुयाना है, तो लोकेशन आपको पता होनी चाहिए।
अब जब हम ये हथकरघे की बात कर रहे हैं तो इसको देखते हैं कब मनाया जाता है। सात अगस्त सही आंसर है आप लोगों का। अभी नेशनल हैंडलूम डे होके ही चुका है। तो बात ये आती है कि ये जो नेशनल हैंडलूम डे इस बार गया है वो कौन से नंबर का है? तो ये पांचवा संस्करण था, यानी कि 2020 चल रहा है, तो पांचवा संस्करण कब लॉन्च हुआ होगा? 2015 में। तो 2015 में केंद्र सरकार ने सात अगस्त के दिन ये राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाने का निर्णय लिया था कि अब हर साल मनाया जाता है। तो बात ये आती है कि ऐसा क्या था कि सात अगस्त ही चुनी गई, तो ये भी आपसे सवाल पूछ सकते हैं, थोड़ा डिफरेंट डेज में इतना इंपॉर्टेंट डे नहीं है जितना कि इसकी इंपॉर्टेंस मुझे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगी कि सात अगस्त 1905 को जब बंगाल विभाजन हुआ था तो उस समय अपने एंटी डिवीजन मूवमेंट शुरू किया था जिसको बंग भंग आंदोलन कहते हैं, और उसमें जो सबसे बड़ा मुद्दा था वो था स्वदेशी, यानी स्वदेशी और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार। तो स्वदेशी और स्वराज सबसे पहले इसी समय वर्ड अडॉप्ट किए गए थे। तो स्वदेशी आपका सही आंसर है। तो इसमें स्वदेशी आया था इस वजह से बंगाल विभाजन के समय में, तो स्वदेशी आंदोलन की याद में सात अगस्त की डेट इंपॉर्टेंट है, इसलिए हथकरघा आयोग ये हथकरघा दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा 2020 में मनाया गया है ये पांचवा संस्करण। केंद्रीय कपड़ा और बाल विकास मंत्री जो है वो श्रीमती स्मृति ईरानी है, ये आपको पता होना चाहिए। एक बार एचआरडी मिनिस्ट्री भी रह चुकी हैं। अब आप ये बताइए एचआरडी मिनिस्ट्री का नया नाम क्या है, अब क्या नाम से जानी जाती है एचआरडी मिनिस्ट्री, ये आपके लिए क्वेश्चन है, कॉमन सा क्वेश्चन है। नाउ केंद्र सरकार ने 2005 में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस घोषित किया था। ये सुरेंद्र यादव सही आपका आंसर सेवेंथ अगस्त। अब आप ये बताइए कि आ, ये जो है अभी एचआरडी मिनिस्टर यानी कि मानव संसाधन मंत्रालय को किस नाम से जाना जाता है, तो ये आपके लिए एक नया इसमें क्वेश्चन ऐड ऑन किया है और मैं यहीं पे आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगी। मैं पूरी लिस्ट लेके आ गई हूँ कि जितने भी इंपॉर्टेंट हथकरघा हैं वो हम यहीं डिस्कस करेंगे, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं जब भी Current GK डिस्कस करते हैं तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा उसमें जीएस वाला पार्ट या जनरल अवेयरनेस से संबंधित टॉपिक लेके आ जाते हैं। जैसे हम कभी किसी स्टेट के बारे में बात करते हैं तो उस स्टेट की ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कुछ ना बातें एडिशनल बताते हैं इन द सेम वे। तो यहाँ देखें शांतिपुर साड़ी, ये शांतिपुर साड़ी है, ये पश्चिम बंगाल में फेमस है, शांतिपुर कॉटन है ये एक तरह का। और इसके अलावा चिकनकारी, ये चिकनकारी जो है ये यूपी की लखनऊ कढ़ाई जिसको आप कहते हैं वो काफी फेमस है। जरदोजी का काम जो होता है ना, गोल्डन थ्रेड से काम करते हैं, तो वो जरदोजी का जो काम है वो यूपी का फेमस है। और यहाँ पे लखनऊ, बाराबंकी, उन्नाव, सीतापुर, रायबरेली, हरदोई और अमेठी, इन राज्यों में, इन जिलों में सबसे ज्यादा इसका काम किया जाता है। यह संकेत सैनी, जय हिंद।
अब देखिए फुलकारी, फुलकारी क्या है, बड़ा फेमस काम है, वो फ्लावर फ्लावर से जो एम्ब्रॉयडरी बनाते हैं हाथ से, उसको फुलकारी कहते हैं। तो ये फुलकारी का काम है। दूसरा कोसा सिल्क, ये छत्तीसगढ़ का है, तो ये छत्तीसगढ़ की सिल्क बोली जाती है। सिल्क के कई टाइप हैं, जैसे अब यहाँ देखो तो ये गोल्डन फाइबर जो है ना, ये असम सिल्क कहलाती है, यानी ये भी एक सिल्क है। भागलपुरी सिल्क, तो ये भी एक भागलपुरी सिल्क है, थोड़ी थोड़ी सी रॉ जूट जैसी लगती है। आपको ये बता दें कि जूट का भी अब फैब्रिक बनता है, जूट के कपड़े भी बनने लग गए, यानी कि जूट की साड़ियां भी लॉन्च हो चुकी हैं, बहुत टाइम से आ रही है मार्केट में, तो वो भी चलती हैं। मूंगा सिल्क, ये भी असम का है। बांधिनी, बांधिनी तो सबको मालूम है, Jaipur में ये सुरेंद्र बिल्कुल सही आपका आंसर। एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि मानव संसाधन मंत्रालय को अब शिक्षा मंत्रालय कहा जाता है, वेरी गुड। तो अब ये जो बांधनी है, बांधनी गुजरात में भी चलती है और राजस्थान में भी चलती है। सबको मालूम है राजस्थान में चुंदरी वगैरह प्रिंट बोलते हैं, वो वाला पेन दीजिए तो, दूसरा वाला। तो बांधनी बोलते हैं इसको, चुंदरी वगैरह को। तो यहाँ पे ये ये हो गया। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं कुल्लू शॉल, चंबा रुमाल, किन्नौरी शॉल, ये सारे शॉल वॉल जो है ये आपके हिमाचल हिमाचल प्रदेश के हैं। और कुचाई सिल्क एक होती है, ये भी झारखंड की है, ठीक है। तो इस तरह से सिल्क के बहुत सारे टाइप हैं, आगे और भी हैं सिल्क के कुछ टाइप देखें तो बात कर रहे हैं मैसूर सिल्क, मैसूर सिल्क, कसूरी कढ़ाई, इलकत, ये सब जो हैं ये आपके कहाँ के हैं, कर्नाटक के हैं। तो इसको देख लें। कसाऊ हस्तशिल्प एक होती है जो कि केरल की है, कसाऊ हस्तशिल्प केरल का है। चंदेरी साड़ी जो कि चंदेल है आपका जिला मध्य प्रदेश में, वहां की चंदेरी साड़ी बहुत फेमस है, ये भी आपका गोल्डन थ्रेड से चंदेरी का वर्क किया जाता है। और बनारसी साड़ी यूपी की बनारसी साड़ी है ही, जब हमारा ब्रिटिशर्स के टाइम पे भी अगर हम बात करते हैं ना हथकरघे की, तो कहते हैं वैसे हथकरघा सारा पिट गया था, यानी कि जो खादी वादी प्रोडक्शन था वो चला गया, या जो नॉर्मल हथकरघे थे वो तो डाउन हो गए, लेकिन सिल्क और बनारसी ऐसे वाले जो कपड़े होते हैं जो कि हमेशा उच्च वर्ग के लोग पहनते थे, उनमें कभी गिरावट नहीं आई, चाहे ब्रिटिशर्स कितना भी इंडस्ट्रियलाइजेशन ले आए, लेकिन कुछ ऐसे कपड़े जो कि हाथ से ही बनाए जाते थे, यानी कि मेनली जितने टाइप के आप सिल्क वगैरह देख रहे हैं वो हाथ से ही बनाए जाते थे, उनके जो मोटिव है, डिजाइन है, वो आज भी machine as it is copy नहीं कर पाती है, इसलिए आज भी ये हस्तशिल्प चल रहे हैं। और हैंडमेड क्लोथ आपको मालूम है मार्केट में थोड़ा महंगा मिलता है, क्योंकि बनाने में समय और पैसा दोनों ज्यादा लगता है।
अब देखें, पैठनी हैंडलूम महाराष्ट्र की है, पैठनी साड़ी आती है। पोचमपल्ली इक्कत, वैसे जो इक्कत प्रिंट है that is of Orissa, but ये जो पोचमपल्ली इक्कत है ये आंध्र प्रदेश का है। इसके अलावा उड़ीसी इक्कत अलग है उड़ीसा का। और एक उप्पाड़ा साड़ी होती है, उप्पाड़ा सिल्क आती है, बहुत कॉमन हो गई है आजकल, थोड़ी चीप भी है, आंध्र प्रदेश में मिलती है। कोटा डोरिया, ये कोरा नहीं कोटा है, कोटा डोरिया तो सबको मालूम है, राजस्थान वाले हर व्यक्ति को। कोटा डोरिया जो है वो राजस्थान का फैब्रिक है, कहाँ का? कोटा का। इसके अलावा कांचीपुरम सिल्क हो गई, सलेम सिल्क भी है, वैसे सलेम स्टील प्लांट भी है, ये आपको पता होना चाहिए। और अरानी सिल्क, ये सारे तमिलनाडु के हैं। तो ये हो गए हमारे मेन मेन जितने भी हथकरघे हैं, जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखने हैं, इनमें से दो चार वो आपके साथ डिस्कस किए गए हैं। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हामिद बकायोको किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? घना, आइवरी कोस्ट, सूडान, मिस्र। मैं टोटल में तीन क्वेश्चन इसमें अपॉइंटमेंट वाले लेके आई हूँ, प्रधानमंत्री तीन ही चार लेके आई हूँ, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से संबंधित चार अपॉइंटमेंट हुए, चारों यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो ये आपका दूसरा अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, हामिद बकायोको किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? Option is Ghana, Ivory Coast, Sudan और मिस्र। बताइए जल्दी, मिस्र को इजिप्ट भी कहते हैं। ओके, और घना के नाम पे ये भी बताएं, भारत में घना नाम से आप क्या जानते हैं? भारत में क्या है घना? भारत में है घना, और वो भी भारत भी क्या, हम तो राजस्थान की ही बात कर लेते हैं कि राजस्थान में है घना नाम से कुछ, कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कुछ ऐसा, कोई और बर्ड सेंचुरी या कोई नेशनल पार्क, इनमें से कुछ है। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पे इसका आंसर है आइवरी कोस्ट। तो ये देख लेते हैं आंसर क्या हो जाएगा इसका, आइवरी कोस्ट। तो आइवरी कोस्ट जो है it is known as Cote d'Ivoire, ये भी इसका दूसरा नाम है, and officially known as Republic of Cote d'Ivoire, and ये वेस्ट अफ्रीका में है। ठीक है, तो ये बी आंसर था इसका। तो यस, घनी घना पक्षी विहार सही आंसर आ गया आपका वो भी। तो यहाँ पे इनको देख लीजिए, आइवरी कोस्ट जो है वो फ्रांस की कॉलोनी थी और फ्रांस से सिर्फ फ्रीडम मिली। यस एकता यादव, बिल्कुल सही आंसर आपका, और इनकी फोटो भी लगी हुई है। तो आइवरी कोस्ट कहाँ पे है? ये आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए। यस, घना के नाम पे घना पक्षी विहार। अब मेरा सवाल उसी से जुड़ा हुआ है जो आप लोग आंसर दे रहे हो कि घना पक्षी विहार का दूसरा नाम क्या है, ये बताइए। नेक्स्ट देखते हैं, ब्रिक्स। ब्रिक्स तो सबको मालूम ही है, तो ब्रिक्स का पूछ रहे हैं, ब्रिक्स पर्यावरण सम्मेलन अभी हाल ही में हुआ। इस तरह के सवाल आ जाते हैं आपके, सम्मेलन का वेन्यू पूछ लें, और ऊपर से ये कोरोना के समय पे हुई, इंटरनेशनल समिट है, हुई वैसे आ, उसमें ही है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई है। तो बात करते हैं कि ब्रिक्स सम्मेलन 2020 किस देश द्वारा आयोजित किया जाना है या किया जा चुका है, ये बताइए। तो ये है कि ब्रिक्स सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित है? 2020 की ज़िम्मेदारी किसके ऊपर है? तो रशिया, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका। ये हमको मालूम है कि ब्रिक्स में बी से आपका ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। पहले इसका नाम ओनली ब्रिक था, अभी ब्रिक्स हो चुका है ये। तो साउथ अफ्रीका के ज्वाइन होने से इसका आंसर दें तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो है रशिया। तो देख लेते हैं एक बार। तो रशिया इसका आंसर है और 2020 में रूस के द्वारा इसमें इसकी वो करी गई और भारत 2021 में जो इसको करेगा अध्यक्षता। आपको मालूम होना चाहिए कि ब्रिक्स में अध्यक्षता कौन करेगा, ये बड़ा सिंपल सा फंडा है। जैसे अभी रशिया तो फिर इंडिया, फिर उसके बाद 2022 में कौन करेगा चाइना, 2023 में कौन करेगा साउथ अफ्रीका, फिर आपस 2024 में कौन करेगा ब्राजील। यानी कि ये लोग इस सीक्वेंस में ही बढ़ते चले आते हैं। तो ए है इसका आंसर, तो ये हो जाएगा आपका रशिया। तो 2020 का रशिया की वो थी ज़िम्मेदारी। तो हमारे यहाँ से ये प्रकाश जावड़ेकर जो है उन्होंने आ, करा था, इसके पर्यावरण मंत्री जो है प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। 30 जुलाई 2020 को सारे जो पर्यावरण मंत्री थे वो लोग सिक्स्थ ब्रिक्स सम्मेलन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा जुड़े थे और प्रकाश जावड़ेकर इसमें करते थे। सीक्वेंस होता है कोई फॉलो का? यस, यही सीक्वेंस होता है ब्रिक्स का जो अभी बताया, ठीक है। तो प्रकाश जावड़ेकर ने इसमें भाग लिया था भारत की तरफ़ से। Now your next question is, देख लेते हैं, हाल ही में ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स के विजेता कौन हुए? तो ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स के विजेता देख लें भाई कौन हुए हैं। Valtteri Bottas, Lewis Hamilton, Max Verstappen और निको हेल्केनबर्ग। तो इसके बारे में बताएँ, ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स ये भी एक इसलिए इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड प्रिक्स हमेशा कार रेसिंग की होती है और टूर्नामेंट, और कोरोना के समय पे ही हुई है तो इसलिए भी इसकी इंपॉर्टेंस है। तो अब आपको बताना है कि ये कौन इसके विजेता घोषित हुए हैं। आंसर देख लेते हैं। ओके, बी बोल रहे हो आप, लुई हैमिल्टन, बिल्कुल सही आंसर है। लुई हैमिल्टन बने हैं। लुई हैमिल्टन यूके के निवासी हैं, यानी कि ब्रिटेन के ही निवासी हैं और मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। हमेशा ये पता होना चाहिए कि कौन सा ड्राइवर है, ये मर्सिडीज है या कुछ और है। उसके अलावा आपको ये देश पता होना चाहिए। सभी प्लेयर्स का कई बार कंट्रीज थोड़ी चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है। Yes Ekta, B is the correct answer. Now look for the next question. तो अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो इसके बारे में बताइए। ओके, बी का फाइव सही है आपका आंसर सुरेंद्र। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? फ्रेंच गुएना या गुएना, यानी कि ये फिर से क्लियर हो रहा है, दो हैं, चिली, सूरीनाम, ऑप्शंस वही रख दिए हैं। तो जल्दी से बताइए मोहम्मद इरफान अली आ, किस देश के राष्ट्रपति बने हैं?
ठीक है, तो इसका देख लेते हैं। ओके पृथ्वी, आप मुझे समझ में आया बोलना क्या चाह रहे हो। मैं सोच रही थी ये क्या बोल रहे हैं, एल आई सी एस बिल्कुल होता होगा। आप कभी देखिएगा टूर्नामेंट का, बहुत ज्यादा फास्ट इनकी वो होती है। आप जो बोल रहे हैं इसका फार्मूला वन रेसिंग के बारे में जो बोल रहे हैं, बहुत ही ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड और बहुत अच्छा होता है। कभी आपको अगर ऐसी कोई वीडियो मिलेगी ना जिसमें इनका टायर चेंज होता है, क्योंकि इस बार कुछ एलिमिनेशन टायर खराब होने से कुछ प्लेयर्स का हो गया है, तो टायर किस तरह से इनके बड़े जल्दी चेंज किए जाते हैं और वो बिल्कुल टीम रेडी रहती है और हर कोई सिर्फ अपना काम करता है और वो विद इन फ्यू सेकेंड्स काम पूरा हो जाता है। तो बहुत अच्छी चीज है, वो देखिएगा आप लोग। ओके, सिक्स का ए आंसर आ रहा है फ्रेंच गुएना। ओके, राष्ट्रपति इसका देख लेते हैं, गुबाना ना गोएना आप बोलना चाह रहे हैं शायद, तो ये गुएना आंसर है, नॉट फ्रेंच गुएना। तो वही गुएना कंट्री जो अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस हो रही थी कि साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पड़ती है, और मैंने आपको बोला था कि प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों की हम बात करेंगे, दोनों ही अपॉइंट नए हुए हैं, तो क्वेश्चन की हिंट पहले आ चुकी थी। गुएना की राजधानी देख लीजिए, जॉर्ज टाउन इसकी राजधानी है और दक्षिणी अमेरिका का ये एक देश है। Official name cooperative republic of Guyana, ये इसका नाम है ऑफिशियल। जैसे हमने कोस्टा रिका का वो, ये आपका देखा था आइवरी कोस्ट का, जस्ट लाइक दैट हर कंट्री का एक अपना ऑफिशियल नेम भी होता है। अब देखिए प्रतीक्षा नामक मरीन एम्बुलेंस, ये तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा क्योंकि कुछ भी ऐसा आता है जो कि, आ, कुछ भी, आ, कुछ नया है जो समुद्र में या फिर हवा में या स्थल पे अगर आप कोई नया इन्वेंशन कर रहे हैं जो पहली बार हो, उस तरह की चीजें एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। तो प्रतीक्षा नामक मरीन एम्बुलेंस किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च की गई? तो दैट इज तमिलनाडु, गुजरात, आंध्र प्रदेश या केरल। तो प्रतीक्षा नामक जो मरीन एम्बुलेंस हुई है वो किस राज्य द्वारा लॉन्च की गई है, इसका आंसर देना है। तो मरीन है तो ऑब्वियसली ओके कोई नहीं, तो मरीन एम्बुलेंस जो है ये ऑब्वियसली पानी वाले कोस्टल स्टेट में होगी। तो क्या इनमें से कोई भी ऐसा स्टेट है जिसके पास कोस्टल बाउंड्री नहीं है? बिल्कुल नहीं, सारे स्टेट्स कोस्टल बाउंड्री वाले हैं। सही दे रहे हो आप लोग आंसर। देख लेते हैं भाई केरल, तो केरल का जल्दी से सीएम और वो बता दें। तो ये है आपका केरल, इसका आंसर है। और ये जो फोटो लगी हुई है ये किसकी है जल्दी से बताइए। तो ये आपका किसकी है? पिनारी विजयन। और प्रतीक्षा फर्स्ट मरीन एम्बुलेंस है जो कि केरल गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई है। और मरीन एम्बुलेंस जो होती है वो फर्स्ट एड प्रोवाइड करती है and it rescue operation and ambulance is capable of providing critical care up to five people simultaneously. एक साथ पांच लोगों को इसमें क्या कर सकते हैं, फर्स्ट एड प्रोवाइड कराया जा सकता है ये मरीन एम्बुलेंस में। तो इंपॉर्टेंट थी। और जो है आपको इसका पिनरी विजयन जो है इसके सीएम है केरला के, वो भी आपको पता होना चाहिए।
अब बताइए क्वेश्चन नंबर एट, योशिहिदे सुगा। मैं आपको बोल रही थी मैंने टोटल चार अपॉइंटमेंट के बारे में क्वेश्चन लिया है, तो ये मेरा चौथा अपॉइंटमेंट है। दिस इज योशिहिदे सुगा को किस देश का नया प्रधानमंत्री चुना गया? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आइवरी कोस्ट और कोस्टा रिका वगैरह गुएना ये सबसे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये बताइए इसमें आ, कि ये आपका ये इसमें आ, ओके अविनाश बिल्कुल सही है आपका आंसर, योशिहिदे सुगा ये जापान में है, जापान के बने हैं। और आपको ये भी बताना है कि किसकी जगह ली है इन्होंने। ये एकता सही आंसर है आपका। तो किसकी जगह ली है तो ये भी देख लीजिए, तो ये शिंजो आबे की जगह नियुक्त हुए हैं, क्योंकि कई बार ऐसा भी पूछ लेते हैं कि योशिहिदे सुगा जो लिए हैं उससे पहले कौन थे या इन्होंने किसको रिप्लेस किया, इस तरह का सवाल भी पूछ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, क्योंकि जापान एशिया की कंट्री है और एक पावरफुल नेशन है, काफी डेवलप्ड कंट्रीज में आता है ये, इसलिए इसका पीएम या कोई भी आपका कुछ पोस्ट ऐसी बदल रही है तो दैट इज इंपॉर्टेंट। योशिहिदे सुगा अभी बिल्कुल हाल फिलहाल का ही है, पंद्रह सितंबर 2020 को जापान के नए पीएम के तौर पे नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये मुझे थोड़ा अच्छा लगा। वैसे मैं नॉर्मली डिमाइस वाले जो डेथ वाले क्वेश्चन होते हैं वो उतना कंसीडर नहीं करती हूँ, लेकिन मुझे ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लगा। तो देखिए कपिला वात्स्यायन जिनका निधन हुआ है 16 सितंबर 2020 को, ये किस क्षेत्र से संबंधित है? ये अपने आप में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बॉडी रही है कपिला वात्स्यायन। तो काफी इन्होंने काफी ट्रस्ट की मेंबर हैं, काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फील्ड में इनका योगदान रहा है। तो अब आपको बताना है कला, राजनीति, नृत्य, इतिहास या उपयुक्त सभी। तो ये बताइए कपिला वात्स्यायन, इनका भी निधन हुआ है सितंबर के मंथ की जीके के क्वेश्चन उठाए हुए हैं मैंने, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा इसका आंसर कपिला वात्स्यायन का। Okay, you are saying C, fine. Yes Prithviraj आपका आंसर सही है, ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि नृत्य इतिहास भी बिल्कुल सही है एकता का। नृत्य इतिहास में सबसे ज्यादा रोल रहा है और नृत्य इतिहास के ऊपर इन्होंने बहुत सारी बुक्स भी लिखी हैं, ठीक है। She is the author of many books written on the history of dance. लेकिन बाकी कला से भी रिलेटेड है, राज्यसभा के द्वारा एमपी भी नियुक्त हो चुकी है, यानी कि राजनीति से भी रिलेटेड हो गई। तो दिस इज कपिला वात्स्यायन। तो इनको देखिए 2011 में पद्म विभूषण भी मिल चुका है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला संस्थान की संस्थापक निदेशक यानी कि फाउंडर डायरेक्टर रह चुकी हैं और उसके बाद भी ये ट्रस्ट मेंबर रही हैं और कला और उसके इतिहास पर बहुत सारी बुक लिखी है। आईआईसी इंडिया इंटरनेशनल सेंटर, ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहा है, उसकी ये अध्यक्ष भी रही हैं और ट्रस्टी रह चुकी हैं और राज्यसभा की संसद सांसद भी रही हैं, यानी एमपी भी रह चुकी हैं। तो यानी कि नृत्य इतिहास उससे रिलेटेड है, ये पॉलिटिक्स से भी रिलेटेड है और उसके अलावा ये इस सेंटर की हेड भी है।
ये हो गए इनके क्वेश्चन। अगला देखें, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ओके क्वेश्चन खुल गया, कोई बात नहीं। नई नई साक्षी राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया? हरियाणा, यूपी, हिमाचल प्रदेश या बिहार? तो आंसर इसका क्या है? हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश पहला राष्ट्र बन गया है जो कि नई शिक्षा नीति के बारे में है। अच्छा, नई शिक्षा नीति से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया था क्योंकि इसका तो आंसर देख लिया जल्दी। तो अब ये बताएं कि नई शिक्षा नीति में आपको क्या मॉडल समझ में आया, क्या है वो मॉडल फाइव प्लस टू या क्या है वो चीज, वो थोड़ा सा समझाएं, उसको लिख के बताएं कि क्या मॉडल है वो। अब देखें इसके सीएम और गवर्नर देख लीजिए, तो जयराम ठाकुर और यहाँ पे क्या है बंडारू दत्तात्रेय इसके गवर्नर है। मैंने आपको बताया था कि हिमाचल में राम जी का भंडारा है, हमने सीएम और गवर्नर ट्रिक से याद किए हुए हैं, तो उसी ट्रिक को मैं आपको बता रही हूँ कि क्या है, यहाँ पे हिमाचल में राम जी का भंडारा है, ऐसे याद किया था हमने। तो राम से श्री राम ठाकुर, जयराम ठाकुर और बंडारू से बंडा, बंडारू दत्तात्रेय। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखें, यूपी गवर्नमेंट किस एयरपोर्ट का नाम भगवान श्री राम, चलो श्री राम के साथ फिर से आ गया, ओके वेरी फाइन। ये five plus three plus three plus four का मॉडल है, ओके आ, यही है, तो ओके फाइन ठीक है। अब देखें उत्तर प्रदेश सरकार ने किस एयरपोर्ट का नाम भगवान श्री राम के नाम पर करने की घोषणा की है? तो बड़ा इजी सा और आसानी से गेस करने वाला क्वेश्चन है। तो इलाहाबाद, काशी, अयोध्या या लखनऊ, इसका आंसर बताइए। यस बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का, तो that is Ayodhya. Yes Surendra Yadav, आपका ये एनईपी वाला भी क्वेश्चन सही आंसर दे रहे हो आप, ठीक है। अयोध्या है, आ, आसानी से अंडरस्टूड है। आप मेरे को जल्दी से बता दो कि अयोध्या जो है वो कौन सी नदी के किनारे है, क्योंकि आपके नेवी वगैरह में, वाई ग्रुप में इस तरह के सवाल आ जाते हैं कि कौन सा शहर कौन सी नदी के किनारे है, ठीक है। तो अयोध्या जो है वो सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है, क्योंकि अयोध्या वगैरह मामले बड़े न्यूज में रहे तो आपसे कोई नहीं वो पॉलिटिकल क्वेश्चंस या कोई आपके एडवाइस नहीं पूछेगा, बट ऐसा सवाल आ सकता है कि ये सिटी न्यूज में रही, बहुत ज्यादा खिंचा है मामला, तो चलो नदी पूछ लेते हैं बच्चे से, ऐसा कुछ क्वेश्चन आ सकता है। अयोध्या को कौशल देश भी कहा जाता है, आपको बताया था मैंने हिस्ट्री में जब महाजनपद पढ़ाए थे कि कौशल को कैप्चर कर लिया था इन लोगों ने और इनके साथ में वैवाहिक संबंध भी हुए थे, तो कौशल देश भी कहा जाता था अयोध्या को। यह सरयू नदी बिल्कुल सही आंसर। तो इस तरह के सवाल आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लीजिए, भारत किस दो देशों के साथ मिलकर, ये वाला सवाल भी मुझे अच्छा लगा क्योंकि टेक्नोलॉजी और इन्वेंशन से रिलेटेड सवाल आ जाते हैं, साइंस टेक्नोलॉजी इन्वेंशन से रिलेटेड जनरल Current GK में पूछते हैं क्वेश्चन। तो ये पूछ रहे हैं आपसे ओके, तो आ, ये बोला भारत किस दो देशों के साथ मिलकर 5G टेक्निक पर काम कर रहा है? जापान और चीन पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है अमेरिका और यूएई, ठीक है, यूनाइटेड अरब अमीरात, और फिर उसके बाद है दक्षिण कोरिया और अमेरिका, और लास्ट है अमेरिका एंड इजराइल। जल्दी से आंसर दीजिए, 5G टेक्निक पे अपन किसके साथ काम कर रहे हैं? ओके, जल्दी बताइए इसका आंसर 5G टेक्निक वाले का। सी आंसर आ रहा है आपका। ओके, देखिए ए को एलिमिनेट कर दीजिए, अमेरिका जरूर है, बिल्कुल है, अमेरिका की हेल्प ले रहे हैं हम लोग 5G टेक्निक में, but with America there is Israel. So answer आपका क्या हो जाएगा? डी है इसका आंसर, देख लें डी इसका आंसर है, अमेरिका और इसराइल, इसको याद रखिएगा। ये 5G वाला मुझे थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है इस बार। अगला देखिए, हाल ही में किस देश की सरकार द्वारा सोशल मीडिया पर फर्जी सूचना और अफवाह फैलाने से लड़ने हेतु असोल चीनी या रियल शुगर नाम का एक अभियान शुरू किया गया है? तो कौन से देश ने शुरू किया है असोल चीनी रियल शुगर? अगर आपको गेस करना है तो जरा लैंग्वेज पे ध्यान दे लीजिए, असोल चीनी कौन सी लैंग्वेज से रिलेटेड लग रहा है? बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल, भूटान। आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल या भूटान। तो असोल चीनी, ओके यस बिल्कुल सही है। लैंग्वेज पर अगर ध्यान दे लेंगे तो आंसर भी निकल आएगा। असोल चीनी ये तो बंगाली वर्ड लग रहा है, तो दैट इज बांग्लादेश। ये है क्या? इसमें क्या है कि जो फोर्जरी होती है उन चीजों को रोकने के लिए, या जो अफवाहें होती हैं, जो फालतू की अफवाहें, उनको रोकने के लिए एक असोल चीनी नाम से या रियल शुगर नाम से इन्होंने किया है कि जो भी ऑनलाइन इस तरह की अफवाह या न्यूज में फैलती है उनको रोकेंगे। ये एक था सही आंसर। बांग्लादेश के पीएम और प्रेसिडेंट भी देख ले, पीएम कौन है? शेख हसीना, और प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल हामिद। इसके अलावा त्रिपुरा ने सिपाही जिला के सोनमुरा से बांग्लादेश के साथ अपना एक अंतरदेशीय जलमार्ग को खोल दिया। ये इससे रेलेवेंट नहीं है, but I have given extra information, मुझे ये भी अच्छा लगा ये पॉइंट एक बताने लायक, तो मैं हाल फिलहाल का ये मैंने उठा लिया सितंबर की न्यूज में से कि त्रिपुरा ने एक सिपाही जिला के सोनपुरा से बांग्लादेश के साथ अंतर्देशीय जलमार्ग जो है खोल दिया, क्योंकि इस समय हमारे माहौल जो है वो टेंस्ड है पड़ोसी देशों के साथ, तो ऐसा कुछ भी हो रहा है कहानी तो थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलो इसका आंसर तो सबने सही दे दिया है, Bangladesh is the correct answer. Yes Surendra, Ekta, everyone is correct. तो ये असोल चीनी की कहानी थी और ये एक और न्यूज आपको इसमें मिल गई है। क्वेश्चन 14 देखिए, एक मास्क अनेक जिंदगी, ये अपना कैंपेन है, तो ये बोल रहे हैं हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी जन जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया है? जन जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया है। Options are Bihar, Delhi, Madhya Pradesh and Maharashtra. Bihar, Delhi, Madhya Pradesh and Maharashtra, these are the option. So 14 का आंसर दें आप, 13 का ए बिल्कुल सही है, अब 14 का आंसर दीजिए।
तो इसका आंसर जो हो जाएगा दैट इज एमपी, सी है इसका आंसर। ये आपका एक मास्क अनेक जिंदगी, मध्य प्रदेश ने ये कैंपेन शुरू किया था, ठीक है, Madhya Pradesh is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखिए, इससे पहले मैं एक चीज कहना चाहती हूँ, मास्क पे मुझे ध्यान आया, I want to give some information about corona. Corona से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीजें हैं कि कई राज्यों ने अपनी कुछ कुछ, अ, बनाए थे, अपने बहुत सारे, अ, अपने कुछ पॉलिसीज बनाई हैं, बहुत सारी योजनाएँ लॉन्च की हैं, तो उनको आप किस फॉर्मेट में चाहते हैं, आप इस तरह की कोई क्विज, लाइव क्विज अटेम्प्ट करना चाहते हैं, या फिर आप जीके के सारे पॉइंट्स को समराइज करना चाहते हैं, या उन स्कीम्स के बारे में सिर्फ डिस्कशन सुनना चाहते हैं, तो वो चीज़ आप थोड़ा आइडिया दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपने मैसेज को ड्रॉप कर देना कि किस टाइप से चाहते हैं, क्विज चाहते हैं या पॉइंट्स में डिस्कशन, या फिर उस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन चाहते हैं, व्हाट यू वांट, तो वो चीज़ें आप डिस्कस करिए, क्योंकि कोरोना के टाइम में इतनी स्कीम्स आई हैं, दैट इज इंपॉर्टेंट, एग्जाम में कुछ ना कुछ जरूर फंसेगा। तो यहाँ देखिए, किस राज्य सरकार द्वारा संजीवन नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? यूपी, उत्तराखंड, झारखंड और बिहार। तो ये बोल रहे हैं यूपी, उत्तराखंड, झारखंड और बिहार, ये है आपका संजीवन नामक, अ, मोबाइल ऐप, ये, अ, किसने इसको लॉन्च किया था? तो ये देखिए इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है बिहार। बिहार के ये देख लीजिए भाई, सीएम और गवर्नर भी हमने लगा दिए हैं, सीएम नीतीश कुमार और, अ, यह है आपका यहाँ पे फागू चौहान। तो ये फागू चौहान, तो हमने ऐसे इसको बोला भी था कि बिहार में, अ, क्या किया था, बिहार में नीतीश ने जाके फाग मनाया था, ऐसे हमने बोला था कि ब-, बिहार में नीतीश ने जाके फाग मनाया था। तो ये चीज आपको इस तरह से याद रखवाई थी, बिहार के सीएम और गवर्नर। तो ये बोल रहे हैं कोरोना से संबंधित सभी जानकारी इस ऐप में मिलेंगी। और वो जो आया था सेंट्रल गवर्नमेंट की आरोग्य सेतु ऐप मिली थी ना कि कौन कौन से हॉस्पिटल हैं आपके आसपास जहाँ पे कोरोना जांच होती है, कितने बेड्स वगैरह कहाँ पे अवेलेबल हैं, वो चीजें हैं, फिर कोरोना चे-, टेस्टिंग सेंटर्स कहाँ पे हैं, वो सारी जानकारी जो आपकी कोरोना आपके आसपास में कितने केस हैं जो कोरोना पॉजिटिव आ रहे हैं, that type of information will be given. But this app is state based, state ने अपनी लॉन्च करी है सेंट्रल की तर्ज पे, ठीक है। तो ये सब आप लोगों को कैसे चाहिए आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। Okay, yes, good evening. So आप लोगों को कोरोना से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन किस फॉर्मेट में चाहिए, व्हाट यू वांट, वो आप लोग क्लास के बाद मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, उसी फॉर्मेट में आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। You want quiz, you want, uh, total discussion of every scheme, या फिर आप पॉइंट्स में करना चाहते हैं उन चीजों को, तो जैसा भी चाहिए वो बताइए आप। क्वेश्चन नंबर 16, फ्रांस में आए 5 राफेल विमान, राफेल के ऊपर एक वीडियो अलग से भी बनाई थी, तो अगर आपने वो देखी होगी तो ये तो हँसी खेल का क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी सा, कि फ्रां-, फ्रांस से आए हुए 5 राफेल विमानों को निम्न में से किस एयरबेस पर लैंडिंग कराई गई थी? कौन से एयरबेस पर लैंडिंग कराई गई है? पठानकोट, अंबाला, ग्वालियर और पुणे। सारे के सारे मैंने एयरबेस लिए इंपॉर्टेंट वाले। इसका आंसर देखिए जल्दी से, क्या आंसर है इसका? 5 राफेल आए थे, वैसे, अ, टोटल तो हमारे, अ, राफेल ज्यादा आने हैं, लेकिन अभी सिर्फ 5 ही लिए गए हैं। पहला ये सेट आया है हमारे पास में रेडी होके, ये Ambala is the correct answer. और जल्दी से बताइए कि कौन सी स्क्वाड्रन है जिसको जिम्मेदारी दी गई जो ट्रेनिंग करके और राफेल को इंडियन क्लाइमेट और इंडियन हिसाब से मॉडिफाई करवा के लाए हैं, और उसमें जितने भी हमारे ये आ, वो हैं परमाणु हथियार वगैरह जो हैं, स्पेशली अग्नि और ये सब, ये उसके साथ में अटैच किए जा सकेंगे, उसके हिसाब से उसको थोड़ा मॉडिफिकेशन करके मंगवाया गया है। तो वो आपने बताना है कि आ, कौन सी स्क्वाड्रन है, किसको इसकी जिम्मेदारी दी गई। तो देखिए अंबाला है, पाँच राफेल आए हैं भारत में, कब? 29 जुलाई। Yes, this is golden arrow squadron, पूरा बोलना है आपको, गोल्डन एरो स्क्वाड्रन, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर आपका पृथ्वी। तो देखिए अंबाला में है 29 जुलाई, ये डेट भी आपको याद रखनी है। उस समय तो जोश जोश में सब राफेल के बारे में पढ़ लिया, बट डेट अब आगे पूछी जा सकती है कि पहली बार पाँच राफेलों का खेमा कौन सी डेट को शामिल किया गया है। तो 29 को, हालाँकि इसकी जो इंडक्शन सेरेमनी हुई है वो बाद में अभी सितंबर में करवाई गई है, बट 29 जुलाई को, सॉरी अगस्त में करवा दी गई थी इंडक्शन। तो ये बोल रहे हैं आपका, यस सौरभ गुड इवनिंग। तो टाइम पे आप लोग जुड़ा करिए। अब तो हम 2020 क्वेश्चंस के सेट लेके आते हैं हाल फिलहाल के, और अभी आने वाले टाइम में अभी लगातार आपको कई सेट्स मिलते रहेंगे, तो देखा करिए क्लास। नॉर्मली पांच बजे रेगुलर क्लास होती है। तो अब देखिए 29 जुलाई को आए थे पाँच राफेल, गोल्डन एरो स्क्वाड्रन के नेतृत्व में आ, ये इनको शामिल किया गया। गोल्डन एरो स्क्वाड्रन ने कारगिल के टाइम पे भी बहुत अच्छे से वीरता दिखाई थी, उसके बाद इसको बंद कर दिया गया था इस स्क्वाड्रन को, लेकिन फिर से इसको रीअसेंबल किया गया और इन्होंने ट्रेनिंग लेके राफेल को लेके आए थे। तो ये काफी एक अच्छा काम रहा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, हाल ही में the little book of green nudges, the little book of green nudges नामक प्रकाशन किसके द्वारा जारी किया गया है? पहले तो बताते हैं इस बुक में है क्या, जब तक ऑप्शन देखें यूएनडीपी, डब्ल्यूटीओ, WHO, UNEP, यानी कि यूएन से रिलेटेड है, that's why we are discussing, ठीक है। यस, uh, ये स्क्वाड्रन इंपॉर्टेंट था, गुड। तो अब ये बोल रहे हैं कि ये आपका जो है यूएन से रिलेटेड है, इसलिए हम इस बात को डिस्कस कर रहे हैं। ये जो बुक है इसमें the little book of green nudges, ये लोगों के साइकोलॉजी को समझा के और पॉल्यूशन खत्म करके अपने आसपास ग्रीन बेल्ट डेवलप करना, उस तरह की चीजों के ऊपर ये है आपकी पूरी थ्योरी। तो ये आपका लोगों के साइकोलॉजी को चेंज करके और लोगों को कैसे मोटिवेट किया जा सकता है ग्रीनरी वगैरह की तरफ, उस तरह से रिलेटेड बातें हैं इसमें। तो ये बताइए किससे रिलेटेड हो जाएगा? तो डब्ल्यूटीओ तो होगा नहीं, ऑब्वियसली वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, तो बिजनेस से कोई मतलब नहीं रहा। डब्ल्यू एच ओ हेल्थ से रिलेटेड, हेल्थ और ग्रीनरी का भी कोई मैच नहीं बनता ना। यूएनडीपी और यूएनईपी, तो यूएनडीपी क्या है? डेवलपमेंट प्रोग्राम है, तो अगर कुछ इकोनॉमी का टर्म होता तो बिल्कुल यूएनडीपी हो सकता था ना। UNEP United Nations Environment Programme, तो ये आपका किससे रिलेटेड हो जाएगा? यूएनईपी। तो ये बोल रहे हैं it is a unique guide, guide है ये एक तरह की, एक आपका पूरी कॉन्सेप्ट दे रही है ये आपको, how to your campus environmental impact through behavioural changes, कि आप बिहेवियरल चेंजेस लाके कैसे अपने आ, इसको एनवायरनमेंट को सही कर सकते हैं। तो ये बोल रहे हैं आपका it is a form of concise and user friendly publication है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इस समय यूएनईपी के कौन है? तो ये इंगर एंडरसन है। तो ये UNEP United Nation Environment Programme है और इसके इंगर एंडरसन इसके क्या है? डायरेक्टर हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, जब भी आपका कोई भी इकोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन हो ना तो यूएनईपी उसमें सबसे पहले ढूंढना है आपको। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18 दादा साहेब फाल्के, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी अभी हाल फ़िलहाल में हुआ तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 का किस अभिनेता को मिला है? इससे पहले अमिताभ बच्चन वगैरह सबको मिल चुका है तो now the question is Dada Saheb Phalke पुरस्कार 2020 किसको मिला है? अमिताभ बच्चन, विनोद खन्ना, ऋतिक रोशन, शाहरुख खान। तो ऑब्वियसली यहाँ पे अमिताभ बच्चन मैंने बोल दिया पहले मिल चुका है तो उनको भी मिल चुका है। और इसके अलावा यहाँ देखिए तो यस बिल्कुल सही बोल रहे हो आप राजकुमार। तो यहाँ पे आप बोल रहे हैं कि विनोद खन्ना इनको भी मिल चुका है, विनोद खन्ना को पहले मिल चुका है, अभी 2020 वाला किसको मिला है? मे भी आपने ये न्यूज़ थोड़ा स्किप कर दियो, क्योंकि जब टीवी पे बहुत बड़ा प्रोग्राम कुछ ऑर्गेनाइज हो रहा है ना तो ध्यान ज़्यादा जाता है। यस राजकुमार, आपका आंसर बिल्कुल सही है, ऋतिक रोशन ऋतिक रोशन को मिला है। जल्दी से मूवी और बता दो कौन सी मूवी के लिए बना है। आ, थोड़ी मोटिवेटिंग मूवी थी, आप लोगों को अच्छी लगी होगी, मुझे भी पसंद आई थी। कॉन्सेप्ट थ्योरी जो है मूवी की, किसी लाइव कैरेक्टर के ऊपर ही है ये पूरा थ्योरी, ये मूवी जो बनी थी उनकी कौन सी मूवी के लिए बनी। इसके कौन इसके अलावा जो सबसे फेवरेट जो टीवी एक्ट्रेस है एक, उसको भी मिला है, वो भी एक अच्छा है। चलिए कुछ अच्छी सी फोटो दिखा देते हैं दोनों की। So this is Divyanka Tripathi, उसको भी मिला है फेमस टीवी एक्ट्रेस के तौर पे। यस 2019 का अमिताभ को मिला था और उससे पहले का विनोद खन्ना को मिला था 18 का, और अभी 2020 का मिला है इनको ऋतिक रोशन को। मूवी कौन सी रही है आपका? सुपर थर्टी, सुपर थर्टी के लिए मिला था ये अवार्ड। तो 2020 के दादा साहेब फाल्के का पुरस्कार का संस्करण कौन सा है? 67। ऐसी बात नहीं पूछेंगे कि संस्करण पूछने बैठ जाए। एंड फेब 2020 में दिए गए हैं, बेस्ट फिल्म सुपर थर्टी को मिला है and best actor is Hrithik Roshan, उनको मिला है। ठीक है, तो 2020, 19, 18 तीनों बता दिए, हालाँकि अब आपके लिए ओनली 20 वाला इंपॉर्टेंट है। आगे देखें, निम्न में से किस राज्य को खेलो इंडिया गेम्स 2021 की मेजबानी सौंपी गई है? असम, बिहार, हरियाणा, दिल्ली। ये मुझे इंपॉर्टेंट लगता है। खेलो इंडिया जो यूथ गेम्स हैं ये अलग है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स अलग होते हैं। यूथ गेम्स में जल्दी से बताइए 21 की मेजबानी किसको दी है? 21 का मतलब पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि 2020 के कहाँ हुए हैं, तो 2020 के हुए हैं असम में, गुवाहाटी में हुए हैं 2020 के। 2021 के कहाँ होंगे? तो एक ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट हो गया। Yes, your correct answer is Haryana, बिल्कुल सही है एकता।
तो ओके, नहीं अक्षय कुमार को नहीं मिला, ऋतिक को मिला है भाई। तो आंसर सही है भाई एकता आपका, Haryana is the correct answer. तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स आपके हरियाणा में होंगे। ना look for the last question, आपका लास्ट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल शुरू करी है? तो ये वेस्ट टू एनर्जी क्या है कि जो भी वेस्टेज होती है, जो भी कचरा होता है, उसके लिए आपको क्या करते हैं, वेस्ट टू एनर्जी यानी कि वेस्ट से एनर्जी जनरेट करेंगे, ऐसा टेक्नोलॉजी, ऐसे पावर प्लांट लगाए जाएंगे, तो उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो दिस इज यस हरियाणा सही आंसर आपका। तो यहाँ पे देखिए किस राज्य ने वेस्ट टू एनर्जी पहल शुरू करी है, UP, Uttarakhand, Himachal Pradesh and Punjab. These are the option. जल्दी से आंसर दीजिए। This is the last question, question number twenty. Waste to energy नामक पहल किसने शुरू करी है? कचरे से एनर्जी निकालेंगे, विच स्टेट, कौन सा स्टेट है? देखिए भाई कौन सा स्टेट है। और ये मत सोचना कि यूपी में जनता ज्यादा तो कचरा भी ज्यादा, डोंट से दिस। तो यहाँ पे क्या है आपका आंसर इज उत्तराखंड। उत्तराखंड में की है और उत्तराखंड का अगेन मैंने ये लगा दिया है सीएम एंड गवर्नर। तो ये आपके टी टी एन रावत जो, टी एस रावत जो है वो सीएम है और बेबी रानी मौर्य गवर्नर है। तो इसका उत्तराखंड आंसर है। उत्तराखंड सरकार ने इस पहल के अंतर्गत अपशिष्ट द्वारा बिजली उत्पादन करने की ये शुरुआत करी है, यानी कि वही वेस्ट से एनर्जी डेवलप करेंगे। उत्तराखंड में हर दिन 900 टन अपशिष्ट पैदा हो रहा है और रुड़की में देश का पहला UHTH, फुल फॉर्म देख लें, अल्ट्रा हाई टेम्परेचर थायरोलिसिस, ये रिएक्शन प्लांट स्टैब्लिश कर रहे हैं और ये जर्मन टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाएगा। तो ये इस तरह से यहाँ पे ये वेस्ट टू एनर्जी की एक पहल है, तो दैट इज गुड कॉन्सेप्ट। इस तरह की चीजें हैं। तो ये था आज का सेशन। और इसके अलावा जो आपको आ, ये गंगा रिवर पर क्या स्कीम थी, कोई स्कीम मतलब किस उस पर पूछ रहे हैं कि गंगा एक्शन प्लान आया था, बट अब उस सब चीजों को गंगा एक्शन प्लान वगैरह जो है उनको एनआरसीपी में मर्ज कर दिया गया है। नेशनल रिवर प्रोजेक्ट प्रोग्राम जो है आपका, आ, तो वो आ, उसका नेशनल रिवर क्लीनिंग प्रोग्राम, उनमें ही सारे वो चीजों को मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। तो ये चीजें हैं। बाकी आप लोग कोरोना पे कैसा चाहिए आपको, क्विज चाहिए, एक एक स्कीम डिस्कस चाहिए या पॉइंट्स में बातें चाहिए, that you give your suggestion. मैं मैसेज बॉक्स बाद में देख लूंगी, ठीक है। Thank you everyone.